teacher, शिक्षक, शिक्षक कभी साधारण नहीं होता, प्रलय और निर्माण उसकी गोद में पलते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शरद कटियार और मैं हूं जो हूं एक पेशे से छोटा सा teacher, ठीक है, बहुत छोटा सा। आपसे जो है मेरी तुलना अगर की जाए तो शायद मैं बिल्कुल जो हो आपके 1% के बराबर भी नहीं हूँ। तो आज दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करूंगा, <clears throat> मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं बहुत परफेक्ट हूँ, ठीक है, मैं ये कह रहा हूँ कि मैं कुछ नहीं जानता हूँ, बट जो भी मैंने जो है अपने 4-5 साल के एक्सपीरियंस से जो भी मैंने गेन किया है, जो भी मैंने सीखा है, जो भी मैंने इतनी सारी जो है प्रॉब्लम्स को जो मैंने फेस किया है, जो इतनी सारी चीज़ों को मैंने देखा है अपनी छोटी सी यंग एज में, तो जो है वो सारे एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और आपको मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगा और इससे जो है हर एक व्यक्ति को, चाहे वो बड़ा हो चाहे वो छोटा हो, चाहे वो टीचिंग करने जा रहा है या जिसको जो है तमाम तरीके की परेशानी रहती है, वो जो है अपनी डिफ़िकल्टी फेस कर रहा है अपनी टीचिंग जर्नी में या teaching profession में जो है वो ढल नहीं पा रहा है, तो कैसे जो है वो अपने आप को जो है <clears throat> एक बेहतरीन शिक्षक बना सकता है और बच्चों का फेवरेट बन सकता है। हालांकि बच्चों का फेवरेट कुछ लोग कहते हैं कि बनना ज़रूरी भी नहीं है, कुछ कहते हैं बनना ज़रूरी है। आखिर क्या जो है सबके प्रॉज एंड कॉन्स हैं, आखिर मैं कैसा हूँ और क्या सारी चीज़ें हैं, मैंने क्या आज तक फेस किया है, वो सारी चीज़ें आज आपको इस वीडियो में मेरे अनुभव के द्वारा पता चलने वाली हैं। तो दोस्तों मैं आपको जैसा कि आपको बता दूँ <clears throat> कि मेरी अभी यानी कि आज मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ 27 अक्टूबर को, 27 अक्टूबर 2024, मेरी एज है लगभग 21 साल <clears throat> और मैंने जो है ऑनलाइन पढ़ाना स्टार्ट कर दिया था आज से 5 साल पहले, यानी कि 2019 या मिड 2018 की तरफ। हालांकि बहुत सारे वीडियो उससे पहले के मेरे डिलीट हैं, आप 6 मान सकते हो। यानी कि मैंने जो है, अब आप मेरा कैलकुलेशन कर लीजिएगा मैंने कब पढ़ाना स्टार्ट किया था ऑनलाइन, आप लगाइएगा सारा हिसाब। 21 साल की एज में मैंने जो है, आज मेरी 21 साल एज है और मैंने 5 साल पहले के रिकॉर्ड मेरे यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, CryptoWallah और the universe decoder channel मेरे अलग चैनल हैं, उन पे आप देखिए जा करके, वहाँ पे आपको सबूत मिल जाएंगे। और अगर आपको बहुत ही पुराना इतिहास जानना है तो मेरी फेसबुक प्रोफाइल पे आपको सबूत उसके मिलेंगे, क्योंकि वो जो है चैनल स्ट्राइक मार गया था, उसके वीडियो आज भी पड़े होंगे फेसबुक पे। चलिए ये तो बात हो गई। अब सवाल ये सर आपने ऑफलाइन पढ़ाना कब चालू किया? तो ऑफलाइन पढ़ाना मैंने चालू किया था 2022 के जो है शुरुआत की तरफ मैंने जो है पढ़ाना स्टार्ट किया था ऑफलाइन किसी एक स्कूल में। तो अब दोस्तों मैं बात करता हूँ कि क्या जो है चैलेंजेस आते हैं। देखिए टीचिंग का जो एक प्रोफेशन है ये बहुत चैलेंजिंग है और बहुत पेशेंसफुल है, यानी कि यहाँ पे आपको धैर्य रखना होता है। और ये प्रोफेशन में आप तभी जो है परखे जाओगे, तभी जो है आप निखरोगे जब आप अपने आप को भी जो है निरंतर एक कड़क धूप में बच्चों के साथ अपने आप को जलाओगे, अपने आप को तपाओगे। और एक मोमबत्ती की तरह एक teacher को होना चाहिए, एक कैंडल की तरह होना चाहिए जो स्वयं तो जल जाए लेकिन दूसरे को प्रकाशित कर दे, दूसरे को जो है प्रकाशवान कर दे और बच्चों का जो है जो मन में जो पढ़ाई के प्रति, जो शिक्षा के प्रति, शिक्षा कितनी खूबसूरत चीज़ है जो किसी भी व्यक्ति को, जो एक जानवर है, जानवर और एक इंसान में क्या फ़र्क होता है, वो शिक्षा का ही फ़र्क है, एक एजुकेशन का ही फ़र्क है। एक एजुकेटेड पर्सन से जब आप बात करते हो तो उसकी बातों में जो है बहस नहीं दिखती है, जो उनकी बातों में जो है तर्क दिखता है। और ये सारी चीज़ें एक बच्चे का जो है, हमें एजुकेशन में सिर्फ, अब हमें बहुत जो है, हम चूँकि एक teacher हैं और हमारा जो परसोना है, जो हमारा एक थिंक ऑफ माइंड है, हम क्या सोचते हैं कि शिक्षक का मतलब है कि बच्चे को जो है सिर्फ रटा रटा करके जो है उसको अच्छे मार्क्स दिला देना और इस आधार पे जो है उसको एक बेहतरीन व्यक्ति बना देना। <clears throat> या किसी का पर्पज़ ये होता है कि बच्चा एजुकेशन में अच्छा हो जाए <clears throat> और किसी का पर्पज़ ये होता है फिजिकल अच्छा हो जाए, किसी का ये होता है मेंटली अच्छा हो जाए। लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि शिक्षा का उद्देश्य होता है सर्वोदय, जो महात्मा गांधी ने <clears throat> जो स्टार्ट किया था सर्वोदय, यानी कि सभी प्रकार से जो बच्चे का सर्वांगीण विकास है वो होना चाहिए, यानी कि all the aspect of a child, यानी कि बच्चे के सारे ही, चाहे वो जो है <clears throat> खेलना चाहे, चाहे वो पढ़ना चाहे, वो किसी भी फील्ड में जाना चाहे, यदि हम उसका जो है, जो उसका जिसके लिए वो बना है इस धरती पे, हमें उसको ये महसूस कराना चाहिए कि आप किस लिए बने हुए हो। क्योंकि हर बच्चा अल्बर्ट आइंस्टीन, हर बच्चा सचिन तेंदुलकर, हर बच्चा जो है डॉक्टर APJ Abdul Kalam नहीं बन सकता है, ये आपको याद रखना है। फिर दूसरी चैलेंज जो है, आपको ये सबसे पहले समझ जाना चाहिए कि बच्चे का हमें सर्वांगीण विकास करना है, यानी कि हर अंगों का उसका विकास करना है, चाहे वो किसी भी लेवल पे हो। हमें अपनी चीज़ें जो है बच्चे के ऊपर नहीं थोपनी है, बच्चा जो करना चाहे उसे जो है वो करना देना है। अब कुछ लोगों का सवाल ये उठेगा कि सर बच्चा तो जो है ये चाहता है, वो हमेशा खेलना चाहता है, वो पढ़ना चाहता ही नहीं है। हमें पता है कि वो क्या चाहता है और क्या नहीं चाहता है, हम उसको पर्याप्त समय दें और उसकी जो गतिविधियाँ हैं, जो एक्टिविटीज़ हैं, उनको मॉनिटर करें और उनके जो रिजल्ट्स हैं, उनके जो आउटपुट्स हैं, उनको हमें जो है एकदम, अगर अच्छा वो कर रहा है तो उसका जो है आप खुले में जो है आप प्रचार कर सकते हो या जो है उसका तारीफ़ कर सकते हो। हालांकि तारीफ़ करना भी जो है मैं उचित नहीं समझता हूँ, हालांकि कभी कभी ही करनी चाहिए, ठीक है। इसके पीछे लॉजिक ये है कि इससे जो है बच्चे के अंदर एक जो <clears throat> over confidence आ जाता है और इससे कहीं ना कहीं पूरा डिप्रेस में चला जाता है जब उसकी जो रैंक है नीचे आने लगती है। तो मैं दोनों ही के खिलाफ हूँ, मैं बहुत तारीफ़ करना भी पसंद नहीं करने वाला व्यक्ति हूँ और ना ही बहुत ज़्यादा जो है किसी का आलोचना भी करता हूँ। आलोचना तो आपको करनी ही नहीं है, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ क्यों कारण है। दूसरा जो है टीचर्स के सामने एक बहुत बड़ी समस्या आती है कि सर जो है, मैं एक एक क्वेश्चन को लेने वाला हूँ क्योंकि मैंने बहुत नज़दीक से देखा हुआ है इस चीज़ों को। बहुत सारी जो है आपके पास एज ए teacher कंप्लेन आएंगी, ठीक है। अब ये डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार के teacher हो। पहले teacher इस प्रकार के होते हैं जिनको जो है मतलब सिर्फ पैसे से होता है, वो सिर्फ पैसे से स्कूल आते हैं, पैसों के लिए ही पढ़ाते हैं और पैसों के लिए सब कुछ करते हैं। तो आप कहोगे सर आप ऐसा नहीं करते होगे, मैं भी पैसे के लिए ही करता हूँ, ठीक है, ऐसा <coughs> क्योंकि किसी भी व्यक्ति को आप तारीफ़ करके सिर्फ उसकी जो है अच्छी अच्छी बातें बता करके कि बहुत अच्छा पढ़ाता है या ऐसा करता है वैसा करता है, सिर्फ इससे तो उसका घर नहीं चलने वाला ना। थोड़ा बहुत तो सपोर्ट आपको सब लोगों को करना पड़ेगा। यानी कि हर व्यक्ति का, हर teacher का जो है जो परसोना होता है <coughs> ये यदि आपने जो है फिलॉसफी पढ़ी होगी तो आपको पता होना चाहिए कि एक कॉन्सेप्ट है जिसमें कहा जाता है कि जो किसी फिलोसफर ने दिया था कि हर व्यक्ति के पास, हर व्यक्ति अलग अलग प्रकार का होता है। कुछ व्यक्ति होते हैं मैन ऑफ गोल्ड, कुछ होते हैं मैन ऑफ सिल्वर, कुछ होते हैं मैन ऑफ कॉपर। जैसे कुछ होते हैं विजडम वाले, कुछ होते हैं एपेटाइट वाले, कुछ होते हैं करेज वाले। तो एक शिक्षक को जो है वो मैन ऑफ एपेटाइट नहीं होना चाहिए, मैन ऑफ विजडम होना चाहिए। और जहाँ पे विजडम होगा, जहाँ पे यही कॉन्सेप्ट भगवत गीता में भी दिया गया है, <clears throat> व्यक्ति तीन प्रकार के होते हैं, सतो रजो तमो गुण वाले। इसी प्रकार से जो है teacher को, शिक्षक को चाहिए कि उसके तीन गुणों में से जो सबसे ज़्यादा उसके ऊपर डोमिनेट करे वो विजडम को करना चाहिए, ना कि उसके ऊपर लालच हावी हो, ना कि उसके ऊपर पैसों का प्रभाव हो, ना कि उसके अंदर हैट्रेड हो, यानी कि किसी बच्चे के प्रति घृणा का भाव <clears throat> या मान लीजिए किसी बच्चे ने कभी आपकी कंप्लेन कर दी तो आप जो है <clears throat> उसको डेली डेली जो है क्रिटिसाइज़ करने लगें, या उसको जो है कुछ नीचा दिखाने लगें, या उसको जो है कुछ आप उल जलूल कुछ बोलें। ये सब जो है एक महान एक मैच्योर शिक्षक की पर्सनैलिटी में नहीं आता है। अगर जो है बच्चा कंप्लेन करता भी है तो वो भैया परिपक्व नहीं है, वो नहीं जानता है what is right what is wrong. और उसके पेरेंट्स ने भी अगर आपको जो है कभी कुछ बोल दिया है या उटपटांग कभी आपके ऊपर शिकायत कंप्लेन कर दी है, या मान लो कभी गुस्से में कुछ अगर उटपटांग बोल दिया है, तो शिक्षक को इतना <clears throat> मजबूत होना चाहिए, इतना धैर्यशील होना चाहिए, इतना पेशेंसफुल होना चाहिए कि उसे किसी भी प्रकार का जो है फ़र्क पड़े ही ना। जैसे मैं अपनी बात करूं तो मेरे सामने अगर कोई भी बच्चा मेरे सामने अगर मेरी कोई बुराई कर देता है या मेरे सामने कुछ भी जो है अगर वो अगर जो है बोल देता है, मैं कहता हूँ मेरे सामने गाली ही मुझे दे दे, मैं उसको कभी नहीं कुछ कहता हूँ। मैं डेमोक्रेटिक teacher हूँ, मैं हर चीज़ को सुनने की क्षमता रखता हूँ। बस आप जो है अपना पढ़ाई काम से करते रहिए, सब काम अच्छे से करते रहिए। आप मेरी जो भी आलोचना करना चाहें या किसी से करवाना चाहें या मुझे स्वयं सामने ही मेरे कुछ भी बोल दें, मैं कभी भी आपका बुरा नहीं मानता हूँ। मैं एवरीथिंग आपकी सुन सकता हूँ, एवरी सिचुएशन जो है बच्चों की समझ सकता हूँ, हर चीज़। मैं ये जानता हूँ कि उसके कहने के पीछे भी जो है उसकी कहीं ना कहीं कोई तकलीफ़ होगी, शायद जो है उसके दर्द हुआ होगा, कुछ जो है ज़रूर उसको लगा होगा, इसीलिए जो है उसने ऐसा कहा, अदरवाइज़ वो ऐसा नहीं कहता। तो उसको समझाने का प्रयास करें और डेमोक्रेटिक teacher बने, ज़्यादा जो है कि डिक्टेटरशिप वाला जो है आप कार्य ना करें, जिससे जो है किसी प्रकार की जो है गतिविधियों पे जो है नज़र पड़े। दूसरा चीज़ एक ये भी निकल के आता है कि जैसे मान लीजिए जो है कुछ टीचर्स ये चाहते हैं कि सर जो है देखिए शिक्षक जो है हमारे देश में बहुत सारे होते हैं, लेकिन कुछ ही शिक्षक जो है काफ़ी फेमस होते हैं <clears throat> और काफ़ी प्रसिद्धि को प्राप्त करते हैं और काफ़ी जो है पूजे भी जाते हैं। जैसे कहा जाए कि तुमने तो हमें पूछ पूछ कर ही पत्थर कर डाला, जो लोग हम पे ताने कसते हैं कब से कम हमें ज़िंदा तो समझते हैं। तो ऐसे प्रकार के जो शिक्षक होते हैं जो कहते हैं, अक्सर उनकी कंप्लेन रहती है कि सर बहुत मैं करता हूँ, ये सब करता हूँ, ठीक है, लेकिन मेरी कभी जो है ख्याति नहीं बन पाती। जैसे आप किसी भी स्कूल या कॉलेज में चले जाइए तो जो है कुछ डायमंड्स होते हैं स्कूल के या किसी कॉलेज के, जो जो है हमेशा चमकते हैं और बाकी का जो है कोई नाम निशान नहीं होता कुछ। तो ये कारण क्या है, क्यों जो है ऐसा होता है? देखिए, इसके पीछे जो मैं आपको रीज़न बताऊं वो चीज़ ये है कि पहला तो ये कि आप teacher हो ही नहीं, ठीक है। आप हो एक बिजनेसमैन, एक धंधे वाले व्यक्ति जो इस उद्देश्य से आया है कि अपना धंधे को विस्तार करना है, आराम से जो है पैसे छापना है, पैसे प्रिंट करना है, तो आपकी इज्जत कभी नहीं होने वाली है, पहला तो ये समझ लीजिए। दूसरा चीज़ ये है कि आप पढ़ाते कैसा हो। तीसरा चीज़ ये है कि आप बच्चों की केयर कितनी करते हो। चौथा चीज़ ये है कि आप उनके क्वेश्चंस का रिप्लाई देते हो या नहीं देते हो। नेक्स्ट चीज़ ये है कि आपकी स्वयं की पर्सनैलिटी कैसी है, यानी कि जो आप करते हो, जो आप कहते हो, जो आप सोचते हो, क्या उसमें सामंजस्य, एक हार्मनी है या नहीं है। यदि ऐसा नहीं है तो आप कभी नहीं पूजे जाओगे, और मैं चाहता भी नहीं हूँ कि जो पूजे जाऊँ, लेकिन एक चीज़ होती है कि जिससे जो है आप जब तक आपको रिस्पेक्ट नहीं मिलेगी, जब तक आपको जो है सम्मान नहीं मिलेगा, तब तक मज़ा भी नहीं आता है किसी प्रोफेशन में, ये भी होता है। तो आखिर कैसे जो है एक बेस्ट, एक अच्छे से अच्छा शिक्षक बना जाए? तो सबसे पहले जो है इसकी तो मैं बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको जो है एक बच्चा किसी भी प्रकार का हो, चाहे वो पढ़े और चाहे ना पढ़े, आपको किसी प्रकार का फिजिकली, मेंटली, किसी भी प्रकार का जो है आपको टॉर्चर नहीं करना है। अब आप कहोगे सर कैसे, मतलब जो है किसी को अगर मारें कूटेंगे नहीं, अगर जो है हम फिजिकली या मेंटली टॉर्चर नहीं करेंगे, अब्यूज नहीं करेंगे, हरासमेंट नहीं करेंगे, या जो है उसको किसी प्रकार की टॉर्चर नहीं करेंगे, तो वो जो है सुधरेगा कैसे? तो उसके और भी कई सारे हथकंडे होते हैं, लेकिन आप ऐसा मत कीजिए। मैं आपसे फिर कह रहा हूँ, पुनः कह रहा हूँ, आपको राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 का पता होना चाहिए, और जो कि जो है इसी बात पे फोकस करता है कि बच्चे जो है मन के सच्चे होते हैं, ठीक है, उनसे आप प्यार से काम लीजिए, उन्हें प्यार से समझाइए। और मेरा ऐसा जो अब तक का एक्सपीरियंस है वो ये कहता है कि एक क्लास में जो है एटलीस्ट अगर देखा जाए तो 10 से 20% बच्चे ऐसे होते हैं जो जो है मतलब ठेठ या कह लीजिए घोर, जिन्हें आप जितना भी कुछ कर लो वो सुधरने वाले नहीं हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि दुनिया में जो है वो बेकार पैदा हुए हैं, आप कहें उनसे कि जो है तेरा कुछ नहीं हो सकता या तुम्हारा कुछ नहीं होगा, तुम बेकार हो, ऐसे हो वैसे हो, ये सब उनसे नहीं कहना है, क्योंकि वो जो है नौकर बनने के लिए नहीं पैदा हुए हैं, राजा राजा बनेंगे, ठीक है। हर कोई व्यक्ति जो है पढ़ लिख कर नौकर ही बनता है और राजा वो बनेंगे यदि जो है वो पढ़ते लिखते नहीं हैं। लेकिन उनसे कभी ये मत कहना कि जो है आप कुछ नहीं कर सकते हो। उन्हें हमेशा एक पॉजिटिव लुक देना, उन्हें कहना कि जो आप करना चाहते हो आप वही करो जा करके, फिर आप यहाँ पे मत पढ़ो, जो आपको पसंद हो अपने पेरेंट्स से कहिए, उनसे कन्विंस कीजिए, पेरेंट्स से बात कीजिए, उनसे जो है उनके मन का हाल जानिए, उनका दुख समझिए, उनकी पीड़ा समझिए, और उसको कहीं ना कहीं प्यार से जो है कोशिश कीजिए उसको जो है सॉल्व करने की। आप बच्चों को बिल्कुल भी किसी प्रकार से जो है मोटिवेट करें, उन्हें पढ़ने के लिए मोटिवेट करें, कुछ teacher किस बात का जो है बच्चों को मोटिवेट ना कर पाए। मैं मानता हूँ कि एक teacher में बहुत बड़ी काबिलियत होती है और एक अच्छा teacher किसी भी व्यक्ति को बेंड कर सकता है, मोड़ सकता है, उसके विचारों को परिवर्तित कर सकता है, उसके विचारों में क्रांतिकारी परिवर्तन ला सकता है, उसको सोचने पे मजबूर कर सकता है, उसकी ज़िंदगी बदल सकता है, उसकी लाइफ का जो है एकदम जो एजेंडा है वो जो है एकदम चेंज कर सकता है। तो हम तो मानते हैं कि teacher में ये काबिलियत होनी चाहिए। तो आपको बिल्कुल भी किसी प्रकार का टॉर्चर नहीं करना है, आपको उनके पेरेंट्स से बात करनी है, उनसे कन्विंस होना है, आपको अपनी समस्या बतानी है नहीं है, आपको अपनी समस्या बतानी नहीं है, ठीक है। आप उनकी समस्या को ज़्यादा से ज़्यादा सुने, सुनने पे ज़्यादा फोकस करें, बोलने पे नहीं, सुने ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि जो है आप उनकी समस्या को अच्छे से समझ पाएँ। उसको कोशिश करें राइट, आप जो है कंप्लेन या फिर कुछ भी लगानी हो आप नोटिस लगाइए बाकायदा। जो है बच्चों को टार्चर फिजिकली या एब्यूजिव लैंग्वेज में या किसी प्रकार से आप वर्बल लैंग्वेज में आप बिल्कुल नहीं करेंगे उनको। किसी भी प्रकार का जो है आप इनडायरेक्ट भी जो है उनसे नहीं कहेंगे। आप कोई भी बात कॉमन कहें, लेकिन वो एक समाज में जो है एक अच्छे तबके से जो कहें और जो है अपनी पर्सनैलिटी का लेवल ऐसा बनाएं कि आपको देख करके जो है बच्चा स्वयं वैसा बनना चाहे, यानी कि be the change you want to see in the world, यानी कि पहले आप स्वयं वैसे बनिए जैसे आप देखना चाहते हैं, यानी कि जो है आपकी पर्सनैलिटी वाकई हीरो से जड़ी होनी चाहिए, तभी जो है आपको लोग फॉलो करेंगे। और आप कुछ ऐसा करके दिखाते रहिए बच्चों को, ताकि उन्हें जो है ये मोटिवेशन मिले कि कैसे जो है उनको बिहेव करना है। क्योंकि जो आप, मेरा हमेशा कहना है कि जो आप कहते हो वो नहीं कभी होगा, आप जो करते हो वो हमेशा होगा। इसलिए first you have to do in the action of their hands, not in verbal language only. Next चीज़ ये है कि एक अब जो लास्ट टॉपिक में मैं आ चुका हूँ कि एक बेहतरीन शिक्षक के क्या गुण होते हैं और कैसे बना जाता है और कैसे जो है पसंद जो है आपको लोग करें और बच्चे करें और समाज में आपकी ख्याति बहुत दूर दूर तक फैले, इसके लिए क्या उपाय है। इसके लिए पहला उपाय ये है कि आप जो है दो चीज़ों पे काम करें। पहला, आप अपने ज्ञान के जो दायरा है उसको बहुत ही बड़ा विस्तृत करें, यानी कि जिस भी फील्ड के आप teacher हैं उसमें जो है अपने ज्ञान के दायरा को बहुत तेज़ी से बढ़ाएं और डेली डेली अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड चीज़ों से अपडेटेड रहें। यदि आप अपडेट नहीं हैं अपने ही सब्जेक्ट से तो आप ये मान के चलिए कि आप जो है एक पुराने ठर्रे पे, एक पुराने अपने उसी प्रोफेशन पे चलने वाले एक शिक्षक हैं और आपको जो है कोई भी जो अपडेटेड जानकारी है वो आपको नहीं पता है, क्योंकि ज़माना आज मोबाइल है, इंटरनेट का है। आज जो है बच्चे हर जगह से सब कुछ सर्च कर लेते हैं, आपको एकदम अपडेटेड रहना है। दूसरी चीज़, जो आपने आज तक सीखा है, जो आपने आज तक पढ़ा है, जो भी आपने सीखा है, अब बच्चे को अपनी लैंग्वेज में नहीं बताना है, बच्चे को बच्चे के लेवल पे जाके बताना है। यानी कि चाहे भले आपसे कह दिया जाए कि जो है आप न्यूटन का फर्स्ट लॉ पढ़ाइए, सेकंड लॉ पढ़ाइए, न्यूटन का थर्ड लॉ पढ़ाइए, या जो है आपसे कह दिया जाए कि पॉलिटिकल साइंस या इंटरनेशनल रिलेशंस का एक लेक्चर ले लीजिए, आपको ऐसे समझाना आना चाहिए कि वो अगर 2 साल का बच्चा हो वो भी समझ जाए। यदि आप किसी कॉन्सेप्ट को आसान नहीं कर सकते हो, teacher का काम सिर्फ पढ़ाना नहीं है बुकों को, ये चीज़ आप याद कर लीजिए। teacher वही है जो है बच्चे को समझा दे, अंडरस्टैंडिंग करवा दे, और फिर जो है वो बच्चा कभी उस कॉन्सेप्ट को भूले ही ना। तो ये होता है teacher का दायरा, ना कि जो है आप सिर्फ बुकों को डिक्टेट करते हैं, आप बस उनको समझाते हैं और अपना ठेका जो है पूरा कर देते हैं। आप एक बेहतरीन शिक्षक नहीं हो सकते। शिक्षक का मतलब है कि teacher <coughs> जो है बच्चे को चैप्टर अपनी उंगलियों पे गिनवा दे कि ये फर्स्ट टॉपिक, ये सेकंड टॉपिक, ये थर्ड टॉपिक, ये फोर्थ टॉपिक, और इसका मतलब ये होता है, और इसी प्रकार से आप जो है समझ सकते हो। इतनी यानी कि सब फर्स्ट चीज़ है greatest amount of knowledge you should have in your mind, and second चीज application of knowledge on the level of child, on the level of childrens. And the third thing, तीसरी चीज़ ये है कि आप जो है, पहला चीज़ मैंने क्या कहा, आपको ज्ञान के दायरे को बढ़ाना है और साथ ही में उसको अपडेट करना है। दूसरी चीज़, आपको बच्चे के लेवल पे जा करके उस चीज़ों को समझाना है। और जो है ये तीसरी चीज़ ये है कि आप जो है कंटिन्यू मेहनत करें, कंटिन्यू डेली पढ़ें। अगर आप एक शिक्षक हैं और आपको जो है अपना बिजनेस धंधा अच्छा लगता है, पढ़ाई नहीं अच्छी लगती है, तो I am sorry, आपको बिजनेस कर लेना चाहिए। आप शिक्षक के पेशे में मत आएँ। शिक्षा जो है ये व्यापार का धंधा नहीं है, ये एक कोई बिजनेस नहीं है जहाँ पे जो है आप अपने बिजनेस के एजेंडे को सेट करने आएँ। यदि आपके अंदर इस प्रकार का बर्दाश्त करने का क्षमता है, यदि आपके अंदर पैसों का लालच नहीं है, आपको सिर्फ उतना पैसा चाहिए होता है जितना आपका रोटी पानी चलता रहे और जो है थोड़ा बहुत शौक भी होते रहें, बस इतना यदि आपको चाहिए है। अगर आपको बिजनेस पानी का शौक नहीं है और तो आप लालच के बिना, और अपने जो शिक्षक का कार्य और भी है कि उसकी जो सोच है वो काफ़ी जो है एक बिना स्वार्थ के भरे, निस्वार्थ भाव से जो है उसकी करनी चाहिए। कभी भी किसी भी चीज़ का बुरा मत माने, हमेशा जो है बच्चों को माफ़ कर दे कि जो है छोटे हैं बच्चे, गलतियाँ कर देते हैं, या उनके पेरेंट्स भी गलतियाँ कभी कर देते हैं, या कभी कुछ अपशब्द निकल जाते हैं उनके द्वारा, लेकिन आपको सदैव विनम्र बन के रहना है, क्योंकि ये मैटर नहीं करता कि आपको लोगों ने क्या कहा, आपका जवाब ज़्यादा मैटर करता है। इसलिए जब भी बोलिए तौल कर बोलिए, सोच समझ के बोलिए, और क्या बोलना है ये तो teacher को अच्छे से बखूबी पता होता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो पसंद आया होगा। हालांकि मेरा छोटा सा ही अनुभव है और काफ़ी समस्याएं मैंने झेली हुई हैं। मैं भी जो हूँ एक समय में क्रांतिकारी टाइप का हुआ करता था, लेकिन वक्त ने जो है काफ़ी कुछ सिखाया है छोटे से लम्हे में। उम्मीद करता हूँ लेक्चर आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशंस के स्टूडेंट हैं, यूपीएससी के एस्पिरेंट हैं, करंट चीज़ों से अपडेटेड रहना चाहते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।